हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel knowledge11 में। दोस्तों, आज का हमारा video खास होने वाला है। जैसे कि आप जानते हैं, इस बार ssc CSHL, railway RPF ये सब का वैकेंसी आया हुआ है, जिसको लेकर आज का हमारा video खास होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज मैं आपको 10 जो GK GS बताने वाला हूँ ये बहुत ही vvi है, क्योंकि यही दसों GK GS exam में पूछे जाते हैं। आपको अगर भरोसा नहीं है तो एक बार video को पूरा देखें। आप 10 GK GS देखेंगे तो आपको खुद ब खुद मालूम चल जाएगा कि जो मैं आपको GK GS बताने वाला हूँ ये बहुत ही vvi है दोस्तों। video में बने रहें। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा सवाल है दोस्तों, किस शासक ने भारत में जजिया कर को पुनः शुरू किया? किस शासक ने भारत में जजिया कर को पुनः शुरू किया? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला शाहजहां, दूसरा औरंगजेब, तीसरा बाबर, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, भारत में जजिया कर पुनः शुरू करने का श्रेय औरंगजेब को जाता है। औरंगजेब ने ही जजिया कर को पुनः शुरू किया था। किसने किया था दोस्तों? औरंगजेब ने। चलिए दोस्तों, अब चलते हैं हम अपने अगले नंबर सवाल, जो कि हमारा है, किस भारतीय शासक ने भारत में पंचतंत्र की स्थापना की? किस भारतीय शासक ने भारत में पंचतंत्र की स्थापना की? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला अशोक, दूसरा चाणक्य, तीसरा महाराणा प्रताप, चौथा कनिष्क। तो दोस्तों, भारत में पंचतंत्र चाणक्य ने स्थापित किया था। यह एक पुस्तक है जिसके द्वारा लिखा गया था कि भारत में पंचतंत्र चाणक्य ने स्थापित किया था। चलिए दोस्तों, अब चलते हैं हम अपने अगले नंबर सवाल, जो कि हमारा है, संसद का संयुक्त सत्र कौन बुलाता है? संसद का संयुक्त सत्र कौन बुलाता है? या कहें तो संसद का राज्यसभा और लोकसभा का संयुक्त सत्र कौन बुलाता है? तो आपके पास चार ऑप्शन है। पहला प्रधानमंत्री, दूसरा राष्ट्रपति, तीसरा लोकसभा अध्यक्ष, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, भारत में संसद के दोनों सत्र को यानी दोनों सदन को राष्ट्रपति बुलाता है। कौन बुलाता है दोस्तों? राष्ट्रपति। ये विशेष परिस्थिति में ही ऐसा राष्ट्रपति निर्णय लेता है जब लोकसभा और राज्यसभा को एक साथ संसद भवन में बुलाया जाता है किसी विशेष मुद्दे को लेकर। उस समय राष्ट्रपति दोनों सदन को एक बार बुलाते हैं संयुक्त सत्र में। चलिए दोस्तों, अब चलते हैं हम अपने अगले नंबर सवाल जो कि हमारा है, किस नदी को सिंधु की बहन कहा जाता है? किस नदी को सिंधु की बहन कहा जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला गंडक, दूसरा चिनाब, तीसरा सतलुज, चौथा ब्यास। तो दोस्तों सिंधु की बहन चिनाब नदी को कहा जाता है। किसको कहा जाता है दोस्तों? चिनाब नदी को कहा जाता है। सिंधु की बहन किसको कहा जाता है दोस्तों? चिनाब नदी को कहा जाता है। चलिए दोस्तों, अब चलते हैं हम अपने अगले नंबर सवाल जो कि हमारा है, सिंधु की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? सिंधु की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला झेलम, दूसरा चिनाब, तीसरा ब्यास, चौथा रावी। एक बार फिर से ऑप्शन सुनिए दोस्तों। पहला झेलम, दूसरा चिनाब, तीसरा ब्यास, चौथा रावी। तो दोस्तों सिंधु की सबसे लंबी सहायक नदी झेलम नदी है। कौन नदी है दोस्तों? झेलम नदी है। सिंधु की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी नदी है दोस्तों? झेलम नदी है। तो दोस्तों आप video को मिस ना करें, पूरा देखें, तब आपको मालूम चलेगा कि 10 GK GS कितना भी भी आई है दोस्तों। तो चलिए हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा है, राधा कृष्ण नटराजन ने किस क्षेत्र में अपना योगदान दिया था? राधा कृष्ण नटराजन ने किस क्षेत्र में अपना योगदान दिया था? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला रसायन विज्ञान, दूसरा खगोल विज्ञान, तीसरा गणित, चौथा जीव विज्ञान। तो दोस्तों राधा कृष्णन नटराजन ने खगोल विज्ञान में अपना योगदान दिया था। किसमें दिया था दोस्तों? खगोल विज्ञान में। चलिए दोस्तों अब चलते हैं हम अपने अगले नंबर सवाल जो कि हमारा है, भारत के प्रमुख स्टॉक एक्सचेंज कहाँ है? भारत के प्रमुख स्टॉक एक्सचेंज कहाँ है? भारत के प्रमुख स्टॉक एक्सचेंज कहाँ है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला मुंबई, दूसरा गुजरात, तीसरा अहमदाबाद, चौथा दिल्ली। तो दोस्तों भारत के प्रमुख स्टॉक एक्सचेंज मुंबई है। कौन है दोस्तों? मुंबई है। भारत के प्रमुख स्टॉक एक्सचेंज कौन है दोस्तों? मुंबई है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं हम अपने अगले नंबर सवाल जो कि हमारा है, किस नदी पर नागार्जुन सागर बांध स्थित है? किस नदी पे नागार्जुन सागर बांध स्थित है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला महानदी, दूसरा कृष्णा, तीसरा गोदावरी, चौथा सिंधु। तो दोस्तों नागार्जुन सागर बांध कृष्णा नदी पे है।
किस नदी पे है दोस्तों? कृष्णा नदी पे है। नागार्जुन सागर बांध किस नदी पे है दोस्तों? कृष्णा नदी पे है। नागार्जुन सागर बांध किस नदी पे है दोस्तों? तो कृष्णा नदी पे है। चलिए दोस्तों, अब चलते हैं हम अपने अगले नंबर सवाल। तो दोस्तों, अभी तक आपने जो video देखा है उसको देख के कैसा लगा? दोस्तों, मैंने आपको पहले ही कहा था, आज आपका जो बताने वाला हूँ दस GK GS, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। देख सकते हैं जो हमारे सामने भी क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक कौन सा है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला भारतीय स्टेट बैंक, दूसरा पंजाब नेशनल बैंक, तीसरा विश्व बैंक, चौथा एच डी एफ सी। एक बार फिर से ऑप्शन सुनिए दोस्तों। पहला भारतीय स्टेट बैंक, दूसरा पंजाब नेशनल बैंक, तीसरा विश्व बैंक, चौथा एच डी एफ सी। तो दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक भारतीय स्टेट बैंक है। कौन सा है दोस्तों? भारतीय स्टेट बैंक है। भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक कौन सा है दोस्तों? भारतीय स्टेट बैंक है। कौन सा है दोस्तों? भारतीय स्टेट बैंक। चलिए दोस्तों, अब चलते हैं हम अपने अगले नंबर सवाल, जो कि हमारा है, खगोल विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है? खगोल विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला नागार्जुन, दूसरा गैलीलियो, तीसरा मैडम क्यूरी, चौथा इनमें से कोई नहीं। एक बार फिर से ऑप्शन सुनिए दोस्तों। पहला नागार्जुन, दूसरा गैलीलियो, तीसरा मैडम क्यूरी, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, खगोल विज्ञान के जनक गैलीलियो को कहा जाता है। किसको कहा जाता है दोस्तों? गैलीलियो को कहा जाता है। किसको कहा जाता है दोस्तों? गैलीलियो को। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। तो video कैसा लगा प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है दोस्तों। अगर आपको लगे कि सवाल में कोई दिक्कत है या नहीं सही है, गलत है या सही है, तो एक बार हमें कमेंट करें। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको सवाल से रिलेटेड कोई भी दिक्कत हो तो बिना सोचे समझे हमें कमेंट करें। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने अगले video में।